दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Standard Size of Room के विषय में। अगर आप घर बनवाते हैं तो आपको वहाँ पर रूम बनवाने में काफ़ी कन्फ्यूजन हो सकता है, क्योंकि काफ़ी लोगों को जगह की प्रॉब्लम होती है। अगर आपका घर छोटा है, आपके पास जगह नहीं है और उतने में ही घर बनवाना चाहते हैं तो रूम कितने बाई कितने के होने चाहिए, या आपके पास बड़ी जगह है तो आपके पास रूम का साइज़ क्या होना चाहिए। तो वो मैंने सारा यहाँ इंक्लूड किया है, मिनिमम साइज़ और एवरेज साइज़ और साथ साथ लार्ज साइज़ भी इंक्लूड किया है। आप अगर घर बनवा रहे हैं तो आपको रूम का विशेष ध्यान रखना होता है। जो स्टैंडर्ड साइज होते हैं रूम के, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। फिर वो आप पे डिपेंड करता है कि आपके पास जगह क्या है और आप किस अकॉर्डिंग अपने घर पर रूम क्रिएट करवाते हैं। उससे पहले दोस्तों आपसे गुजारिश करना चाहेंगे, अगर आपने अभी तक Small House Plan को Subscribe नहीं किया है तो जरूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन जरूर दबा दें, इससे मेरे आने वाले सभी वीडियो आप लगातार देख सकें। और दोस्तों मैंने एक पेड सर्विस स्टार्ट की है, जैसा कि मैं लगातार आपको बताता रहता हूँ, आप पेड सर्विस के माध्यम से आप हमारी किसी भी टाइप की सर्विस का लाभ ले सकते हैं। जैसे कि आप घर बनवाना चाहते हैं, स्कूल, होटल, रेस्टोरेंट, कुछ भी बनवाना चाहते हैं तो आप हमें comment करके बता सकते हैं, या हमारा नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, व्हाट्सअप नंबर है, आप यहाँ पर कांटेक्ट करें और आपसे मैं बात करके आपके अकॉर्डिंग हाउस क्रिएट करता हूँ। तो ये पूरा डिटेल उसमें भी हमारी पेड सर्विस होती है, फिफ्टी परसेंट पेमेंट एडवांस देना होता है और फिफ्टी बाद में। तो चलो आज का जो आ, हमारा टॉपिक उसे स्टैंडर्ड साइड का Standard Size of Room उसे कवर कर लेते हैं। तो अगर हम मिनिमम रूम की बात करें, रूम नेम यहाँ पर मैंने बताया है, रूम कौन कौन टाइप के होते हैं वो, और उनका इस रूम में मैंने मिनिमम साइज, एवरेज साइज और लार्ज साइज डिफाइन किया है। अगर ड्राइंग रूम या Living Room या हॉल की बात करें तो मिनिमम अगर आप बनवाना चाहते हैं तो दस बाई बारह का होना चाहिए। ये दोस्तों साइज जो भी लिखा है फिट में लिखा हुआ है, दस फीट बाई बारह फीट। एवरेज बारह बाई चौदह होना चाहिए, लार्ज सोलह बाई बीस फीट का आप बनवा सकते हैं ड्राइंग रूम या Living Room. Bed room या गेस्ट रूम की बात करें तो मिनिमम जो साइज़ होता है वो आपका दस बाई दस फीट का हो सकता है और एवरेज साइज़ ग्यारह बाई बारह का हो सकता है और लार्ज बारह बाई चौदह का आपका बन सकता है। अगर वही बात करें Kitchen की, दोस्तों जब भी आप Kitchen क्रिएट करवाते हैं तो भी कंफ्यूजन होते हैं कि आप Kitchen कितने बाई कितने का बनवाएँ। तो Kitchen दोस्तों जो मिनिमम साइज़ है दस बाई सात का, एवरेज दस बाई दस और लार्ज साइज़ है दस बाई बारह फीट का। अगर हम बात करें bathroom की तो bathroom दोस्तों अगर हम बनवाना चाहते हैं तो three point six feet into four का ये मिनिमम साइज़ है और मैक्सिमम है फोर बाई फाइव फीट और लार्ज है five by seven feet. Toilet की बात करें तो three point three feet into three मतलब कि आपका Toilet का साइज रहेगा। साथ साथ अगर आप एवरेज बनवाना चाहते हैं तो फोर बाई फोर का और लार्ज यहाँ पर कुछ मिनिमम नहीं करता है। कंबाइंड Toilet एंड Bathroom बनवाना चाहते हैं तो चार बाई पाँच और चार बाई छः और पाँच बाई सात, ये आप अलग अलग साइज देख सकते हैं मिनिमम, एवरेज और मैक्सिमम में।
Dining room की बात करें तो 10 बाई 10 का मिनिमम बना सकते हैं आप, और एवरेज साइज़ की बात करें 10 बाई 12 का, लार्ज आप कुछ भी बना सकते हैं। Pooja Room चार बाई पाँच मिनिमम, चार बाई छः एवरेज और मैक्सिमम आप जितना भी चाहते हैं। अगर बारंदा की बात करें तो बारंदा दोस्तों अगर मिनिमम आपको बनाना है तो तीन फीट विड्थ का, लंबाई कितनी भी बना सकते हैं, विड्थ बहुत ही मैटर करता है चौड़ाई, तो तीन फीट चौड़ाई का मिनिमम, लार्ज दस फीट बना सकते हैं। कार पार्किंग की बात करें तो 10 बाई 15 फीट आप कार पार्किंग मिनिमम होनी चाहिए। मैक्सिमम की बात करें तो 12 बाई 14 फीट, सॉरी 12 बाई 16 फीट आप ले सकते हैं। मेन डोर की बात करें तो जो लेंथ होगी या चौड़ाई होगी वो 3.6 स्टैंडर्ड साइज है जो, और अगर लार्ज साइज़ की गेट लगवाना चाहते हैं जो मेन डोर होते हैं वो चार फीट चौड़ा आप लगवा सकते हैं। लंबाई कितनी भी रख सकते हैं वो आपकी हाइट पर डिपेंड करता है, साढ़े छः फीट या सात फीट। bathroom की बात करें, bathroom और Toilet का तो 2.6 फीट यहाँ पर होना चाहिए। और बेडरूम डोर साइज, जो बेडरूम के डोर साइज होते हैं तीन फीट स्टैंडर्ड होता है जो आप बनवा सकते हैं। स्टेयर्स की बात करें तो जो स्टपल होगा वो तीन यहाँ पर फिट का होता है चौड़ाई, तीन या ढाई फीट चौड़ा आप स्टेयर्स बनवा सकते हैं सीढ़ियाँ। राइजर जो होता है सेवन पॉइंट सिक्स इंच का होता है दोस्तों, और वहीं थ्रेड की बात करें तो दस इंच का होता है। तो ये सारे चीज़ों के स्टैंडर्ड साइज़ थे जो मैंने आपको डिस्कस किए। तो वीडियो जैसा भी लगा हो आप हमें कमेंट करके बताएं। साथ साथ ये जानकारी आपको अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और Small House Plan को सब्सक्राइब जरूर कर लें। जैसा कि मैं लगातार बताता रहता हूँ, मेरी पेड सर्विस आप इस्तेमाल कर सकते हैं, नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, व्हाट्सअप नंबर आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और दोस्तों मैंने एक एप्लीकेशन लॉन्च किया है, उस एप्लीकेशन के माध्यम से किसी भी घर के बनवाने से पहले आप खर्चा निकाल सकते हैं कि उस घर को बनवाने में कितना पैसा आपका लगने वाला है। उस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें और उस एप्लीकेशन का नाम भी Small House Plan है, आप गूगल प्ले स्टोर पर सर्च कर सकते हैं और उसे डाउनलोड कर सकते हैं।